नमस्कार, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. मैं हूं आपके साथ में मनीषा झा। बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर की पुण्यतिथि के मौके पर बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mayawati ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि भीमराव अम्बेडकर ने अपनी पूरी जिंदगी गरीबों के प्रति समर्पित की, कानूनी अधिकार भी दिलाने का काम किया। साथ ही उन्होंने कहा कि गरीब वर्ग को सत्ता की चाबी अपने हाथ में लेनी होगी। ऐसे में बीएसपी की चार बार बनी सरकार इसका उदाहरण है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी आज महापरिनिर्वाण दिवस के मौके पर बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर को नमन करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। साथ ही यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में हजरतगंज स्थित ambedkar प्रतिमा पर पहुंचकर ambedkar प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और पुष्पांजलि अर्पित की। सीएम योगी के अलावा यूपी सरकार में कानून मंत्री ब्रजेश पाठक, स्वामी प्रसाद मौर्य और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने भी ambedkar परिनिर्वाण दिवस के मौके पर माल्यार्पण कर पुष्पांजलि अर्पित की। बहरहाल Mayawati ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि देश में संकीर्ण मानसिकता वाली पार्टियां भी है जिन्होंने भीमराव अम्बेडकर का विरोध किया, लेकिन अब दिखावटी अपनापन दिखा रहे हैं। सही मायनों में ये उनकी मजबूरी ही है। बाबा साहेब ने दलितों को गुलाम मानसिकता से आजादी दिलाई है, उनको दिल जान से चाहने वाले लोग उनको आज याद कर रहे हैं। Mayawati ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा कि बीएसपी को अपने वर्ग पर पूरा भरोसा है कि 2022 में पार्टी और अधिक मजबूत सरकार बनाएगी। उत्तराखंड में भी बीएसपी चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करेगी। पंजाब में भी बीएसपी मजबूती से चुनाव लड़ेगी। इस दौरान उन्होंने समाजवादी पार्टी पर हमला बोलते हुए कहा कि ये जनता जानती है कि विजय तो अभी मिली भी नहीं है, विजय यात्रा निकाल रहे हैं। ये जितना चाहे गठबंधन कर ले, लेकिन ये सब जानते हैं कि कानून व्यवस्था बीएसपी में कैसी थी। बीजेपी की सरकार में भी जुल्म ढाए जा रहे हैं। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि उत्तराखंड में पार्टी अकेले मैदान में उतरेगी, साथ ही सड़कों पर उतरने से काम नहीं चलेगा, सत्ता परिवर्तन के लिए मानसिकता परिवर्तन करना होगा। वहीं कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बसपा प्रमुख Mayawati ने कहा कि तीसरी लहर बढ़ रही है, इस बारे में चुनाव आयोग और राज्य सरकार को देखना होगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।